जै माता दी, आदमें आपके साथ शेर करने वाली हूँ शनिवार व्रत की पौरानी कथा और ये कथा इस परकार है एक समय सभी नबग्रह, सोरे, चंद्रमा, मंगल, बुद्ध, ब्रेहसपती, शुक्र, शनी, राहू, केतु में विवाज छड़ गया की इन में से सबसे बड़ा कौन है, सभी आपस में लड़ने लगे और कोई निर्णय ना होने पर देवराज इंद्र के पास पहुचे इंद्र इंसे घवरा गये और इस निर्णय को देने में अपनी आसमर्था चताई परन्तु नोंने कहा कि इस समय प्रित्मी पर राजा विक्रमा दित्ते हैं जो कि अती नियाइप्रिये हैं वे ही इसका निर्णय कर सकते हैं सभी ग्रह एक साथ राजा विक्रमा दित्ते के पास पहुचे और अपना विवाद बताया साथ ही निर्णय लेने के लिए कहा राजा इस समस्या से अती चिंतित हो उठे क्योंकि वे चानते थे कि जिस किसी को भी छोटा बताया वही कुपित हो उठेगा तब राजा को एक उपाय सुझा उन्होंने स्वन, रजत, कास, पीतल, शीशा, रांगा, जस्ता, अब्रग और लोहिस से नौ सिंखासन बनवाए और उन्हें इसी क्रम में रख दिये फिर उन पर सबसे निवेदन किया कि आप सभी अपने-पने सिंखासन पर स्थान ग्रहन करें जो अंतिम सिंखासन पर बैठेगा वही सबसे चोटा होगा इस अनुसार लोहका सिंखासन सबने सबसे बाद में होने के कारण सनीदेव सबसे बाद में बैठे तो वही सबसे चोटे कहलाए उन्होंने सोचा कि राजा नहीं जानबुझ कर किया है उन्होंने कुपित हो राजा से कहा राजा तू मुझे नहीं जानता सूरी एक राशी में एक महिना चंद्रमा सवा दो महिना अंगल देड़ महिना बिरस्पती तेरह महिना वबुद्ध और शुक्र एक-एक महिना विजरन करते हैं परंतु मैं धाई साल से साड़े साथ साल तक रहता हूँ बड़े बड़ो का मैंने विनाश कर दिया शिरी राम की साड़े साती आने पर उन्हें वनवास हो गया रावन की आने पर उनकी लंका को बंदरों की सेना से परास्त होना पड़ा अब तुम साबधान रहना ऐसा कहकर कुपित होते वे शनी देव वहां से चले गए अन्य देवता कुशी कुशी चले गए कुछ समय बाद राजा की साड़े साती आए तब शनी देव घोडों के सौदागर बनकर वहां आए उनके साथ कई बढ़िया घोडे थे राजा नहीं स समाचार सुनला और अपने अशपाल को अच्छे अच्छे घोडे खरीदने के लिए आग्या दी उसने कई अच्छे घोडे खरीदे वा एक सर्वोतम घोडा राजा की सवारी हेतु दिया राजा जियों ही उस पर बैठा वह घोडा सरपट बनकी और भागा भिशन बन में प एक सेठ की दुकान में उसने जल इत्यादी पिया और कुछ विश्राम भी किया बागेबस उस दिन की सेठ के दुकान में बहुत ही विक्री हुई सेठ ने उसे खाना इत्यादी खिलाने के लिए अपने साथ घर ले गया वहां उसने खोटी पर देखा कि एक हार तंगा है ज चरंगिया बन गया और नगर के बाहर फिकवा दिया गया वहां से एक तेली निकल रहा था जिसे दया आई और उसने बीकाप अपनी गाड़ी में बिठा लिया वह अपनी जीव से बैलों को हांकने लगा उस काल राजा की शनी दशा समाप्त हो गई वर्शा काल आने पर वह है मलहर गाने लगा तब मैं जिस नगर में था वहां की राजकुमारी मन भावनी को वह इतना भाया कि उसने मन ही मन फ्रन कर दिया कि वह उस राख गाने वाले से ही विभा करेगी उसने दासी को ढूफनने भी जा दासी ने बताय कि वह एक चौरंगिया है फरंदु को बुला भेजा और विभा की तियारी करने को कहा फिर विभा राजकुमारी से हो गया तब एक दिन सोते वे स्वापन में शनीदेव ने राजा से कहा राजा देखा तुमने मुझे छोटा बता कर कितना दुख चेला है तब राजा ने उनसे शमा मांगी और प्रात्ना की कि ह शनीदेव जैसा दुख मुझे दिया है किसी और को ना दे शनीदेव मान के और कहा कि जो मेरी कथा और रवरत कहेगा उसे मेरी दशा में कोई दुख न होगा जो नित्ते मेरा ध्यान करेगा और चीटियों को आटा डालेगा उसके सारे मनुरत पूर्ण होंगे साथ ही राजकुमारी ने दिखा तो वह आशर चकित रहे गई विका ने उसे बताया थे कि वह उजयन का राजा विक्रमा दित्ते हैं सभी अत्यंत प्रसंद हुए शेठ ने जब सुना तो वह पैरों पर गिरकर शमा मांगने लगा राजा ने कहा कि वह तो शनीदेव का गोप निवेदन किया कि मुझे शांती तब ही मिलेगी जब आप मेरे घर चलकर भोजन करेंगे सेठ ने अपने घर नाना परकार के वेंजनों से राजा का सतकार किया साथ ही सब ने देखा कि जो खोटी हार निगल गई थी वह सब उसे उगल रही है सेठ ने अने को मोरे देका रा हाँ उजैन वासियों ने उनका स्वागत किया सारे नगर में दीप माला हुई वह सबने खुशी मनाई राजा ने घोशना की कि मैंने शनी देव को सबसे चोटा बताया था जबकि असल में वही सर्वो परी है तब से सारे राजे में शनी देव की पूजा और कथा नियमेत रुप से होने लगी सारी पर जाने बहुत समय खुशी और आनंद के साथ बिताया जो शनी जो कोई शनी देव की कथा को सुनता अत्वा पढ़ता है उसके सारे दुख दूर हो जाते हैं ब्रत के दिन इस कथा को अवश्य पढ़ना चाहिए और इस परकार शनीवार की ब्रत कथा समाथ हुई